Hi guys, welcome back. आपका अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 18 के Public Beta अपडेट के बारे में और साथ में Developer Beta अपडेट के बारे में। सो गाइस, जैसे कि आप सभी को पता है कि अब तक का जो लेटेस्ट अपडेट चल रहा है वो है iOS 18 का बीटा 3 अपडेट, और जल्द ही एप्पल बीटा 4 को भी रिलीज़ करने वाला है और साथ में iOS 18 का Public Beta 1 भी अपडेट रिलीज़ करने वाला है। सो गाइस, आप सभी को कौन सा अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए, Developer Beta अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए या फिर आपको वेट करके Public Beta अपडेट को इंस्टॉल करना चाहिए। सो, दोनों में क्या डिफरेंसेस रहते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो मेक श्योर रखें कि इस वीडियो को कंप्लीट टिल द एंड तक वॉच करें ताकि आप सभी को भी इन दोनों में डिफरेंस का पता चल सके, कौन सा अपडेट जो है वो आपके डिवाइस के लिए सेफ़ रहता है उसके बारे में भी बात करेंगे। सो, वीडियो को करते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी से। सो, सबसे पहले गाइस, जो Developer Beta 3 अपडेट है उस अपडेट का साइज़ आप चेक कर सकते हो, 925.8 मेगाबाइट्स मेरे को रिसीव हुआ था। तो ये अपडेट मैं तकरीबन 5-6 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ अपने iPhone 11 के ऊपर। और साथ में Public Beta अपडेट जो है उसमें क्या डिफरेंसेस होने वाले हैं, क्या कुछ नया एप्पल रिलीज़ करेगा उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर बात आती है Developer Beta अपडेट और Public Beta अपडेट में क्या डिफरेंसेस हैं। सो गाइस, जो Developer Beta अपडेट रहता है वो आपको एज़ कंपैरेटिवली Public Beta के पहले देखने को मिलता है। सबसे पहले एप्पल Developer Beta को रिलीज़ करता है, उसके बाद कुछ हफ्तों के बाद वो Public Beta अपडेट को रिलीज़ करता है। तो जो Public Beta अपडेट होता है वो Developer Beta अपडेट के मुकाबले में थोड़ा सा स्टेबल होता है, उसमें जो बग्स होते हैं वो कम होते हैं। जो Developer Beta अपडेट होता है वो इसीलिए पहले रिलीज़ करा जाता है क्योंकि उसमें जो बग्स होते हैं उनको चेक करा जा सके और जो भी प्रॉब्लम्स इश्यूज फेस होती हैं Developer Beta अपडेट में उनको फिक्स करके एक फिर से Public Beta अपडेट जो है वो रिलीज़ किया जाता है एप्पल की ओर से, जिसमें कि Public Beta जो अपडेट होता है उसमें आपको कम बग्स देखने को मिलते हैं और कम इश्यूज देखने को मिलते हैं। और साथ में अगर बैटरी की बात करें तो बैटरी हेल्थ जो है वो आपकी यूसेज के ऊपर डिपेंड करती है कि बैटरी हेल्थ जो है वो कितनी आपकी ड्रॉप होगी iOS 18 के Developer Beta अपडेट में और Public Beta अपडेट में। सो गाइज़, ये है दोनों अपडेट्स में डिफरेंस जो कि Developer Beta अपडेट है और Public Beta अपडेट है। आपको कौन सा इंस्टॉल करना चाहिए? सो सिंपल सी बात है, आपको Public Beta अपडेट को इंस्टॉल करना है अपने डिवाइस पे, और कैसे करना है उसके बारे में सबसे पहले जानते हैं। सो गाइज़, यहाँ पर आपको जाना है सफारी ब्राउज़र में और यहाँ पर आपको सर्च करना है beta dot apple dot com. तो यहाँ पर आपको ये एप्पल की ऑफिशियल वेबसाइट को सर्च करना है सफारी में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कमिंग सून बता रहा है Public Beta। एक दो दिनों में आपको ये Public Beta अपडेट भी देखने को मिल जाएगा। शायद जब ये वीडियो आप तक पहुँचेगी तब ये अपडेट रिलीज़ हो चुका होगा। तो यहाँ पर आपको साइन इन के ऊपर टैप करना है और यहाँ पर आपका जो डिवाइस है वो आपकी फेस आईडी को यूज़ करेगा।
सो मेक श्योर रखें कि अपनी फेस आईडी को यूज़ करें। अगर फेस आईडी काम नहीं करती है, अपने पासकोड को आपको एंटर करना पड़ेगा आपके यहाँ पर वेबसाइट के ऊपर, जिसके साथ आपका जो एप्पल अकाउंट है वो यहाँ पर साइन इन हो जाएगा। उसके बाद आपको iOS को सिलेक्ट करना है। आईपैड के लिए भी इंस्टॉल कर सकते हो, बस आईपैड को सिलेक्ट कर लो। तो हमें इंस्टॉल करना है iPhone पे, तो iPhone के ऊपर टैप करो, इनरोल योर iOS डिवाइस। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ओपन बीटा अपडेट्स। तो ओपन बीटा अपडेट्स के ऊपर सिलेक्ट करना है आपको। जैसे ही यहाँ पर सिलेक्ट करोगे आपको यहाँ पर iOS 18 का पब्लिक बीटा अपडेट शो होना स्टार्ट हो जाएगा जब एप्पल इसे रिलीज़ करेगा। तो ये थी गाइज़ आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दें, अपने चैनल को भी जो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो मिलते हैं गाइज़ अगली वीडियो में। So thanks for watching, thank you so much.